नमस्कार, मैं हूं श्रद्धा, आप देख रहे हैं News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh. क्या शिवराज सरकार पूरे कर पाएगी 5 साल? क्या कांग्रेस फिर लौटेगी सत्ता में? क्या होगा बीजेपी में सिंधिया का हाल? उपचुनाव के नतीजे लिखेंगे सूबे की तकदीर। चुनाव की तारीखों का ऐलान भले ही ना हुआ हो, लेकिन सियासत शुरू हो चुकी है। किसने कहां कितना दम दिखाया है, किसकी वजह से कौन बगावत के मूड में आया है, चुनावी चकल्लस में हर दिन दिखाएंगे आपको। कहां है घमासान की तैयारी, कहां है किसकी दावेदारी, जनता का दिल जीतने की लड़ाई में आखिर कौन है किस पर भारी। Sanchi में हाथ मिले दिल मिले कि नहीं, क्या पोस्टर पर दिख रही दूरियां मिट पाई? सियासी गलियारों में ऐसी चर्चाएं जोरों पर हैं। क्या Sanchi में Prabhuram Choudhary और Gauri Shankar Shejwar के बीच की दूरियां बरकरार हैं? Sanchi पहुंचे बीजेपी के दिग्गज नेताओं की समझाइश, क्या सुलह की कोशिश है? Sanchi में बीजेपी को चुनौती किससे? देखिए रिपोर्ट।
क्या Sanchi विधानसभा सीट उपचुनाव वाली उन सीटों में से है जहां बीजेपी की बड़ी चिंता ये है कि अपने मान जाएं? क्या Sanchi में Prabhuram Choudhary और Gauri Shankar Shejwar के बीच की दूरियां बरकरार हैं? चंद महीनों पहले एक दूसरे के बैनर पोस्टर से गायब इन नेताओं की सुलह नहीं हो पाई है क्या? क्या वजह है कि पिछले दिनों Sanchi विधानसभा सीट पर करोड़ों के भूमि पूजन और शिलान्यास के लिए पहुंचे बड़े नेताओं के भाषण में ये कोशिश दिखाई दी कि जैसे वो इन नेताओं के गिले शिकवे दूर कर रहे हों, मिलकर आगे बढ़ने की समझाइश और मुदित शेजवार को ये भरोसा भी कि तुम्हारे आगे की राह हम तैयार करेंगे।
और मुदित बेटा, चिंता मत करना, तुम्हारे आगे की राह मामा शिवराज सिंह चौहान तय करेगा, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मिलकर आगे बढ़ेंगे।
लोकार्पण कार्यक्रम में पहुंची पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती भी अपने भाषण में Prabhuram Choudhary और मुदित शेजवार की संभाल करती दिखाई दी। उमा भारती ने तो यहां तक कह दिया कि Sanchi में एक की जगह दो विधायक होंगे।
ये कितनी अच्छी बात है कि जो काम मुदित को करने थे वो Prabhuram Choudhary करके दिखाएंगे, ये बहुत अच्छी बात है। और इसलिए मुदित शेजवार और Prabhuram Choudhary आप दोनों मिलकर के काम करेंगे, यानी आपको एक की जगह पर दोनों विधायक मिल जाएंगे यहाँ पर काम करने के लिए, क्योंकि मुदित के वायदे थे और Prabhuram Choudhary उनको पूरा करेंगे।
Sanchi के सियासी गलियारों में चर्चे हैं कि यहां बीजेपी नई और पुरानी बीजेपी में बंट गई है। असल में चुनावी माहौल जब जोर पकड़ रहा था तब यहां पोस्टर वार के नजारे भी दिखाई दिए।
हुआ ये कि Prabhuram Chaudhary जब मंत्री बने तो उनके स्वागत में लगाए गए होर्डिंग्स में गौरीशंकर शेजवार और मुदित शेजवार को जगह नहीं दी गई, और जब मुदित शेजवार की सालगिरह पर लगे होर्डिंग बैनर तो उसमें Prabhuram Chaudhary की तस्वीरें गायब थी। कांग्रेस इन दूरियों को हवा भी दे रही है और कह रही है कि बीजेपी ही बीजेपी को हराएगी।
आपसी अंतरकलह इतनी हावी है, इतनी हावी है, जिसका परिणाम इन्हें चुनाव में भुगतना पड़ेगा। जिस तरीके से Prabhuram Chaudhary जी ने कांग्रेस के साथ धोखा किया, बीजेपी के जिन लोगों ने बीजेपी को जीवन दे दिया, आज वो आप पार्टी के अंदर ही अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं कि वो जाए कहाँ। आपसी विवाद, आपसी द्वंद्व इन लोगों में इतना है कि इसके परिणाम इन लोगों को भुगतने पड़ेंगे।
असल में रायसेन की Sanchi विधानसभा सीट पूर्व मंत्री गौरीशंकर शेजवार की 40 साल में तैयार की गई वो सियासी जमीन है जिसे वो अपने बेटे मुदित शेजवार को सौंपना चाहते थे। 2018 के विधानसभा चुनाव में मुदित को टिकट दिलाने के साथ उन्होंने कोशिश भी पूरी की, लेकिन मुदित चुनाव हार गए। अब Prabhuram Chaudhary के बीजेपी में आ जाने के बाद मुदित शेजवार के भविष्य की चुनावी राजनीति पर संकट दिखाई दे रहा है। सवाल यह है कि इन हालात में क्या मुदित शेजवार Prabhuram Chaudhary की जीत के लिए नारा बुलंद कर पाएंगे? क्या खुले मन से चुनावी तैयारियों में जुट पाएंगे? Sanchi सीट पर बीजेपी के लिए पहला संघर्ष तो यही है। Sanchi में देवराज दुबे के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh.